नमस्कार, rajesh sir classes में आपका स्वागत है। प्रश्न है, वायवीय तथा अवायवीय श्वसन में क्या अंतर है? कुछ जीवों के नाम लिखिए जिनमें अवायवीय श्वसन होता है। तो देखिए, वायवीय श्वसन, अवायवीय श्वसन। वायवीय श्वसन ऑक्सीजन की उपस्थिति में संपन्न होता है। वायवीय श्वसन ऑक्सीजन की उपस्थिति में संपन्न होता है, जबकि अवायवीय श्वसन ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में संपन्न होता है। अवायवीय श्वसन ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में संपन्न होता है। इस श्वसन क्रिया में ग्लूकोज का पूर्ण ऑक्सीकरण होता है। यानी वायु श्वसन में क्या होता है? ग्लूकोज का पूर्ण ऑक्सीकरण होता है। इस श्वसन क्रिया में ग्लूकोज का अपूर्ण ऑक्सीकरण होता है, यानी पूर्ण रूप से ग्लूकोज का ऑक्सीकरण नहीं होता है। तीसरा अंतर देखिए, इस क्रिया में यानी वायु श्वसन में इस क्रिया में कार्बोहाइड्रेट ग्लूकोज के ऑक्सीकरण से कार्बन डाइऑक्साइड, जल तथा ऊर्जा प्राप्त होती है। यानी इस क्रिया में, यानी कौन सी क्रिया हो रही है? वायु श्वसन की क्रिया हो रही है। तो इस क्रिया में कार्बोहाइड्रेट ग्लूकोज के ऑक्सीकरण से कार्बन डाइऑक्साइड, जल तथा ऊर्जा प्राप्त होती है। इस क्रिया में अल्कोहल तथा कार्बन डाइऑक्साइड एवं कम मात्रा में ऊर्जा उत्पन्न होती है। यानी जो क्रिया हो रही है अवायु श्वसन की, उसमें क्या हो रहा है? अल्कोहल तथा कार्बन डाइऑक्साइड एवं कम मात्रा में ऊर्जा उत्पन्न होती है। अगला देखिए, इस श्वसन क्रिया का प्रथम भाग कोशिका के जीवद्रव्य तथा द्वितीय चरण माइटोकॉन्ड्रिया में पूर्ण होता है। यानी वायु श्वसन जो होता है, वायु श्वसन जो होता है, इस श्वसन क्रिया का प्रथम भाग कोशिका के जीवद्रव्य तथा द्वितीय चरण जो होता है या द्वितीय भाग माइटोकॉन्ड्रिया में पूर्ण होता है। यह श्वसन क्रिया केवल जीवद्रव्य में संपन्न होती है। यानी अवायु श्वसन क्रिया जो होती है वह केवल जीवद्रव्य में ही संपन्न होती है। यह श्वसन सभी प्रकार के जीवों में होता है। यानी वायु श्वसन जो होता है सभी प्रकार के जीवों में होता है। यह श्वसन ईस्ट, फीताकृमि आदि में होता है। यानी यह श्वसन क्रिया क्या होता है? ईस्ट में होता है, फीताकृमि या कवक ववक में होता है। नमस्कार।